क्या आपको या फिर आपके आसपास किसी को अचानक से हिचकियाँ शुरू हो गई है जो कि बहुत ज़्यादा हो रही है वह लगातार हो रही है, रुक ही नहीं रही, व्यक्ति को सांस भी नहीं आ रही है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा हो, तो अब बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप सही वीडियो पे आए हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे कि हिचकी एक्चुअल में होती क्या है, हिचकी आती क्यों है, इसे किस प्रकार से रोका जा सकता है और डॉक्टर द्वारा हिचकी के लिए क्या इलाज दिया जाता है। इन सारे सवालों के जवाब हम इस वीडियो में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें। तो सबसे पहले जानते हैं कि हिचकी होती क्या है। हिचकी डायाफ्राम के मसल्स में इन्वॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शन है। इन्वॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शन मतलब जिसे अनैच्छिक ऐंठन या फिर अनैच्छिक संकुचन कहा जाता है। ओके, डायाफ्राम वह बॉडी पार्ट है जो लंग्स के जस्ट नीचे होता है और श्वास लेने में हेल्प करता है। इस डायाफ्राम के इन्वॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शन के कारण वोकल कॉर्ड बार बार बंद हो जाती है जो गले में प्रेजेंट होती है, और इस वोकल कॉर्ड के बंद होने पर हिक की आवाज़ आती है जिसे हम हिचकी आना कहते हैं। हिचकी आने के कारणों की बात करें तो अगर कोई व्यक्ति जल्दी जल्दी खाना खा रहा हो, जल्दी जल्दी पानी पी रहा हो, तो उस वजह से भी हिचकी आ सकती है। बहुत ही ज़्यादा खाना पीना या ओवर ईटिंग हो रही हो तो उस वजह से भी हिचकी आ सकती है। कोल्ड ड्रिंक वगैरह, शराब, सिगरेट, बीड़ी, हुक्का वगैरह या च्युइंगम से भी हिचकी आ सकती है। ओके, कोई व्यक्ति है जो बॉडी का इंटरनल टेम्परेचर मेंटेन नहीं कर पा रहा हो, जैसे उसने कोल्ड ड्रिंक पिया, उसके बाद हॉट ड्रिंक पी लिया, तो उस कंडीशन में हिचकी शुरू हो सकती है। नेक्स्ट है, व्यक्ति को बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट हो या स्ट्रेस हो, उस कंडीशन में भी हिचकी हो सकती है। नेक्स्ट है, डायाफ्राम के नर्व में इरिटेशन हो तब भी हिचकी आ सकती है। नेक्स्ट रीज़न है जी ई आर डी मतलब गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज़ नाम की बीमारी, जिसमें व्यक्ति के पेट में हमेशा गैस बन जाती है, ब्लॉटिंग होने लग जाती है, तो ऐसे कंडीशन में भी हिचकी आ सकती है। साथ ही कुछ दवाओं के साइड इफ़ेक्ट के कारण भी हिचकी आ सकती है। तो ये सारे अलग अलग कारण हैं जिसकी वजह से व्यक्ति को हिचकियाँ आने लग जाती है। ठीक है, अब जब हिचकी आना शुरू होगी तो उसे रोकने के लिए सबसे पहले लोग घरेलू उपायों का इस्तेमाल करते हैं। अगर घरेलू उपायों से हिचकी नहीं रुकती तो फिर डॉक्टर के पास जाते हैं। पहले हम घरेलू उपायों को जान लेते हैं, फिर डॉक्टर द्वारा क्या Treatment दिया जाता है उसे भी हम जानेंगे। तो घरेलू उपायों में जब भी व्यक्ति को हिचकी शुरू हो जाए उस समय सबसे पहले व्यक्ति को श्वास रोककर, मतलब पहले बहुत गहरी लंबी सांस लेकर चेस्ट में भरकर उसे होल्ड करें, फिर उसको वापस से रिलीज़ करें। यह प्रोसेस बार बार रिपीट करें, इससे हिचकी आना बंद हो सकती है। नेक्स्ट घरेलू उपाय है कोल्ड वाटर को सिप सिप करके पिए, मतलब घूट घूट करके पिए, या ग्लास के ऊपर कपड़े बांध दें, जो अंदर पानी है उसे खींच खींच कर पिए। ऐसा करने से भी हिचकी में फ़ायदा होता है। नेक्स्ट घरेलू उपाय है शक्कर या चीनी। हिचकी में एक चम्मच शक्कर या चीनी खाएं तो उससे हिचकी तुरंत बंद हो जाएगी। चीनी या शक्कर खाने से वेगस नर्व एक्टिव हो जाती है, जिसकी वजह से हिचकी तुरंत बंद हो जाती है। नेक्स्ट घरेलू उपाय है पेपर बैग की हेल्प से। तो इसके लिए आप पेपर बैग में मुंह इस तरह डालें और सांस लें, जिससे आप जब सांस लेंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा पेपर बैग में ज़्यादा हो जाएगी, जिससे हिचकी रुक सकेगी।
नेक्स्ट उपाय है ठंडे पानी का। अगर गार्गल करते हैं उससे भी हिचकी रुक सकती है। ओके, लेकिन इन सारे घरेलू उपायों को अपनाने के बाद भी हिचकी नहीं रुकती है, उस कंडीशन में आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना आवश्यक हो जाता है। वैसे तो हिचकी किसी प्रकार का नुकसान नहीं करती, फिर भी अगर 48 घंटे से भी ज़्यादा समय तक यह रहे तो आपके जो डायफ्राम है उसमें दर्द हो सकता है, वोकल कॉर्ड में दर्द हो सकता है, सूजन आ सकती है। इसलिए समय रहते ये जो घरेलू उपाय आपने अपनाए हैं, ज़्यादा खास कोई फ़ायदा नहीं हुआ है तो तुरंत ही डॉक्टर के पास जाएं। अब आगे डॉक्टर से कंसल्ट करने पर डॉक्टर्स क्या Treatment देते हैं उसे भी हम जान लेते हैं। डॉक्टर द्वारा मेनली दो या तीन तरह की दवाइयाँ दी जाती है, जिसमें सबसे मेन है स्मूथ मसल रिलैक्सेंट टैबलेट, जिसे आप बैक्लोफेन टैबलेट के नाम से जानते हैं। इस टैबलेट को लेने पर यह टैबलेट डायाफ्राम की मसल्स को रिलैक्स करता है, जिससे कि डायाफ्राम के मसल्स में जो इनवॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शन है वह रुक जाता है। हो सकता है आप में से कुछ लोग इस टैबलेट को जानते हो और आप सोच रहे हो कि यह तो एक साइकेट्रिक दवा है, तो यह साइकेट्रिक दवा होने के साथ में स्मूथ मसल रिलैक्शन दवा भी है, तो यह दवा हिचकी को रोकने का भी काम करती है। नेक्स्ट है पैंटोप्राजोल व डोमपेरिडोन कॉम्बिनेशन की दवा। जैसा कि हमने जाना था कि G E R D gastroesophageal reflux disease, मतलब पेट में गैस बन जाने के कारण, पेट में ब्लॉटिंग होने के कारण भी हिचकी शुरू हो जाती है, तो उसको रोकने के लिए डॉक्टर द्वारा पैंटोप्राजोल व डोमपेरिडोन कॉम्बिनेशन की दवा दी जाती है, जिससे कि पेट में गैस बनी है वो रिलीज़ हो जाए और पेट में पड़ा हुआ जो खाना है जिसकी वजह से डायाफ्राम में प्रेशर पड़ रहा है, जो ज़्यादा खाना खाने की वजह से होता है, तो डोमपेरिडोन टैबलेट जब लेते हैं तो इंटेस्टाइनल मोशन फास्ट हो जाता है, स्टमक खाली हो जाता है, जिसकी वजह से हिचकी रुक जाती है। ओके, साथ ही एंटासिड प्रिपरेशन की दवा, जिसे आप डाइजीन नाम से जानते हैं, वह भी दी जाती है, जिससे पेट में जो एसिड सिक्रेशन हो रहा है वह न्यूट्रलाइज हो जाए, गैस की समस्या जल्दी ठीक हो जाए, जिससे हिचकी की समस्या रुक जाएगी। इस तरीके से ये सभी दवाइयाँ देकर व्यक्ति की हिचकी रोकी जाती है। वैसे अगर एक दिन दवाई लेने पर हिचकी रुक जाती है तो इन दवाओं को बंद किया जा सकता है, बट इन केस एक दिन में ज़्यादा कोई खास रिलैक्सेशन नहीं हुआ है, उस केस में दो से तीन दिन तक यह Treatment डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। तो कभी भी कितनी भी ज़्यादा हिचकी आए बिल्कुल नहीं घबराएं, इन तरीकों में से किसी भी एक तरीके या उपायों का इस्तेमाल करें। अगर इनसे रुक जाए तो अच्छी बात है, अदरवाइज़ आप डॉक्टर से मिलें जिससे कि कंप्लीट Treatment देकर आपकी हिचकी को रोका जा सके।